नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे थे आपका UPSC EPFO का पेपर। तो ये मॉडल पेपर फोर है आपका, और इसमें क्वेश्चन आपको जो रहेंगे वो रहेंगे आपके 81 टू 90। और लैंग्वेज जो होगी वो बोथ आपको हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिलेगी। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से क्या कर सकते हैं, इसका प्राप्त कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ, consider the following statement about the Indira Gandhi national old age pension scheme. तो लिखा हुआ है पहले कि it is a non contributory scheme and the provide a monthly income for the citizen और टू रिफ्यूजी। यहाँ पे रिफ्यूजी नहीं आएगा, यहाँ पे आपका रिफ्यूजी अलग चीज़ हो जाता है। तो यहाँ पर आप याद करेंगे सिटीजन ही लिखेंगे, या person above the sixty years who have no other sources of the income, a person. तो ये सही है आपका, ये सही है कि जो आपकी ये नॉन कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम है और जो मंथली इनकम होनी चाहिए किसी सिटीजन, जो आपकी क्या होनी चाहिए, जो आपका व्यक्ति होना चाहिए वो साठ साल से ऊपर होना चाहिए, उसके पास कोई यानी कि सोर्सेज नहीं होने चाहिए इनकम के। A person has to below the poverty line to be eligible to receive the benefit under the scheme. ठीक है, सेकंड भी सही है कि बीपीएल होना चाहिए, बीपीएल परिवार का होना चाहिए बिलो पॉवर्टी लाइन का। तो यहाँ पे जो आंसर बनता है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड बनता है। मैं हिंदी में पढ़ लेता हूँ। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के बारे में। तो एक तो है कि ये गैर अंशदायी योजना है, मतलब ये पूरी तरीके से आपके सेंटर स्पॉन्सर्ड है, और इसमें साठ साल से ऊपर की जितनी भी क्या होंगी आपकी, जितने भी लोग आपके क्या होंगे, वृद्ध होंगे, उनके लिए ये स्कीम है। और ये किन के लिए, तो याद रखना कि गरीबी रेखा से नीचे वो होने चाहिए। तो आंसर दोनों बन जाएंगे आपके। तो मैं पढ़ लेता हूँ, मैं हिंदी में पढ़ लेता हूँ, आप इंग्लिश में पढ़ लेना। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना एक गैर अंशदायी योजना है और साठ साल से ऊपर के नागरिकों या जिनके पास आय का कोई अन्य स्रोत नहीं है के लिए मासिक आय प्रदान करती है। और इसमें जो पात्रता है वो साठ साल से ऊपर होना चाहिए और गरीबी रेखा से नीचे होना चाहिए वो व्यक्ति। और इसको फंड कौन करता है, तो ग्रामीण विकास मंत्रालय करता है। जो अभी कौन है आपके मंत्री, नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर। ग्रामीण विकास मंत्रालय को बोला जाता है आपका रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री इंग्लिश में। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, consider the following statement about the Aam Aadmi बीमा, आम आदमी बीमा योजना। तो इसे कंफ्यूज मत कर देना आम आदमी पार्टी से, ये पहले की स्कीम आपके कांग्रेस के टाइम की। तो लिखा हुआ the age of the insured should be between the eighteen to eighteen to fifty nine, it covers the natural as well as the accidental death, दोनों के लिए। तो ये जो आपका इंश्योरेंस दिया जाता है इसमें अठारह से उनसठ साल के व्यक्ति के लिए दिया जाता है, और एक्सीडेंटल डेथ भी इसमें क्या होती है आपकी कवर होती है। तो आंसर बनेंगे बोथ फर्स्ट एंड सेकंड। हिंदी में देखो तो लिखा हुआ है आम आदमी बीमा योजना के बारे में लिखित कथनों पर विचार करें तो बीमित व्यक्ति की आयु 18 से उनसठ साल के बीच में होनी चाहिए। यह प्राकृतिक और साथ ही साथ आकस्मिक मौत को भी कवर करता है। तो दोनों सही है। मैं यहाँ पे पढ़ लेता हूँ, मैं हिंदी में पढ़ता हूँ, आप इंग्लिश में देख लेना, ठीक है ना। तो देखो क्या लिखा, आम आदमी बीमा योजना एक सामाजिक सुरक्षा योजना है जो दो अक्टूबर दो हज़ार सात को निर्दिष्ट की गई थी।
समूह से संबंधित व्यक्तियों को समूह बीमा कवर प्रदान करने के लिए शुरू की गई थी। असंगठित क्षेत्र और बीपीएल परिवार, इसकी एक कंडीशन है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर होना चाहिए और बीपीएल परिवार से आप आने चाहिए। तो बीमित व्यक्ति की जो आयु होनी चाहिए वो अठारह से उनसठ उस समय थी। और क्या क्या इसके उदाहरण हो सकते हैं, कौन कौन से बीमा हो सकते हैं? प्राकृतिक मृत्यु हो गई, दुर्घटना में मृत्यु हो गई, आकस्मिक आंशिक या स्थायी विकलांगता आ गई, एक मुक्त एक मुफ्त अतिरिक्त लाभ भी प्रदान किया जाता है जिसमें छात्रवृत्ति लाभ भी दिया जाता है। यह बीमित सदस्य के दो बच्चों के लिए उपलब्ध होता है। अच्छा, इस योजना के तहत पात्रता मैंने बता दी, अठारह से उनसठ साल के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए और गरीबी रेखा से नीचे आप होने चाहिए। अड़तालीस व्यवसायिक समूह की पहचान की गई है, अड़तालीस जिसमें अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स की अड़तालीस है जिनसे आप जुड़े हुए होने चाहिए, जैसे मछुआरे, हथकरघा, बुनकर, हस्तशिल्प कारीगर, इनमें आ सकता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the following will not be eligible. अब बोल रहा है देखो विल नॉट बी एलिजिबल, ये कीवर्ड्स है कि नॉट बोल रहा है eligible to the covered under the Pradhan Mantri Rozgar Protsahan Yojana, कौन कवर्ड नहीं होता? तो an employee who earns I N R eighteen thousand monthly. और दूसरा लिखा हुआ है a business registered with the EPFO और business that doesn't have a labour identification. पहली चीज़ है यहाँ पे नॉट लिख, अब इसने यहाँ पर एक चीज़ देखो मैं बता देता हूँ यहाँ पे कौन सा हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे an employee who earns the I N R eighteen thousand, तो वो तो होता है, तो ये तो आपका क्या हो जाएगा, ये तो आपका नॉट बी एलिजिबल, तो ये तो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। एटीन थाउजेंड के फिफ्टीन थाउजेंड पे शायद से। अच्छा, दूसरा आता है business register with the EPFO, तो ये तो सही है। और यहाँ पे लिखा हुआ business that doesn't have a labour identification number, तो डजेंट यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, हैव एन आइडेंटिफिकेशन नंबर, तब आप क्या करते हैं प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना में आपके आप लाभार्थी होंगे, तो यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि डजेंट लिखा हुआ है। तो आंसर जो बनेगा वो फर्स्ट एंड थर्ड बनेगा। तो ये हिंदी में पढ़ देता हूँ, प्रधानमंत्री रोजगार योजना के तहत पात्र कौन कौन होगा, तो पहले ये पढ़ लो, नहीं कौन होगा तो उल्टा हो जाएगा। एक कर्मचारी जो I N R अठारह हजार मासिक कमाता है, ईपीएफओ के साथ पंजीकृत एक व्यवसाय है, ऐसा व्यवसाय जिसमें श्रम पहचान संख्या लिंक्ड नहीं है, तो एक तो ये गलत हो जाएगा, ऐसा व्यवसाय जिसमें श्रम पहचान संख्या लिंक्ड नहीं है, और दूसरा है कि अट्ठारह हज़ार मासिक है, ठीक है ना। बाकी ये वाला सही है आपका, ईपीएफओ के साथ पंजीकृत एक व्यवसाय, ये सही है। तो मैं हिंदी में पढ़ लेता हूँ, देखो लिखा हुआ है प्रधानमंत्री रोजगार योजना में सरकार अपने कर्मचारियों को उनकी नौकरी के पहले तीन वर्षों के लिए नियोक्ताओं की कर्मचारी पेंशन योजना का हिस्सा आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत याद कर लीजिए का भुगतान करती है, यह अगस्त दो हज़ार सोलह से लागू है। नए कर्मचारी जो पंद्रह हजार से अधिक मासिक कमाते हुए इस योजना के योग्य नहीं है, तो अठारह हजार वहां पे लिखा हुआ था इसलिए गलत हो गया। ये पंद्रह हजार से अगर आपकी पंद्रह हजार से नीचे तो आप इसके पात्र होंगे। तीसरा आता है कि व्यवसाय को उपयोग के साथ पंजीकृत होना बहुत जरूरी है, तो इसलिए दूसरा सही हो जाता है। और श्रम पहचान संख्या जो होती है आपकी वो भी होनी चाहिए आपके पास। अच्छा, इसके कुछ लाभ है, जैसे स्थापना में श्रमिकों के रोजगार आधार को बढ़ाने के लिए नियोक्ता को प्रोत्साहित किया जाता है। ऐसे प्रतिष्ठानों में बड़ी संख्या में श्रमिकों को रोजगार मिलेगा। एक सीधा लाभ यह है कि इन श्रमिकों को संगठित क्षेत्र के सामाजिक सुरक्षा लाभों तक पहुंच प्राप्त हो जाएगी।
नेक्स्ट चलते हैं, Who of the following will be eligible to be the covered under the Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Yojana. इस वाले जो आपका जो बोल सकते हैं, ये जो आपका वीडियो है इसमें ज़्यादातर आपकी स्कीम्स के बारे में देखने को मिल रहा है, तो ये जरूर लिख लें। तो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना में कवर्ड कौन कौन होगा, तो लिखा हुआ एन अनऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर, ठीक है ये सही है। नेक्स्ट लिखा हुआ thirty five year old person, बिल्कुल सही है, अठारह से ऊपर आप हो सकते हैं, अठारह से शायद से ये चालीस तक है, तो थर्टी फाइव आता है इसमें। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना ये दो हज़ार उन्नीस या उन्नीस की है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा उस समय सुर्खियों में आई थी ये। तो इसमें क्या था कि उसे क्या देना था आपका मानधन देना था एक हिसाब से। एंड इनकम टैक्स पेयर, तो इनकम टैक्स पेयर जो मुझे लग रहा है क्या वो टैक्स पेयर होना चाहिए, तो ये मुझे गलत लग रहा है। A person with a monthly income of thirty thousand, तो जिसकी तीस हज़ार है तो भाई उसके लिए नहीं है ये, तो जो आंसर बनेगा first and third, first and second बनेगा। तो ये लिखा हुआ असंगठित क्षेत्र और पैंतीस वर्षीय आय करदाता, तो, तो देख लीजिए आंसर बनेगा फर्स्ट एंड थर्ड। मैं पढ़ लेता हूँ, देखो क्या लिखा हुआ, यह योजना असंगठित श्रमिकों के बुढ़ापे की सुरक्षा और सामाजिक सुरक्षा के लिए पेंशन वगैरह का इंतजाम करेगी। तो इसमें असंगठित क्षेत्र के जो आ, आपके आएंगे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के जो होंगे या जिन्हें बोलते हैं अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स, असंगठित क्षेत्र के अठारह से चालीस वर्ष की के जो आपके क्या होंगे लोग होंगे, इसके पात्र होंगे, तो ये सही है आपका। और इसमें तीसरा गलत है जो मैंने बोला तीस हज़ार नहीं है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो आय होनी चाहिए वो पंद्रह हज़ार होनी चाहिए। आयकरदाता होता ही नहीं है, आप इतना थोड़ा दिमाग में रखना, आयकरदाता होता तो आ, कितना आपका लगभग जो आपका इनकम टैक्स वगैरह है वो उसकी स्लैब्स अलग अलग है, पाँच लाख के ऊपर जो आपको पड़ता है टैक्स पड़ता है। अच्छा फिर देखेंगे यहाँ पे तो एक स्वैच्छिक और अंशदायी पेंशन योजना है, आप आपकी स्वेच्छा से आप क्या कर सकते हैं, इंस्टॉलमेंट में क्या कर सकते हैं, पैसे डाल सकते हैं इसमें। साठ साल के बाद आपको एक न्यूनतम बिल्कुल फिक्स तीन हज़ार रुपये प्रति माह तो क्या मिलेगी, न्यूनतम पेंशन मिलेगी। और यदि अगर क्या होती है जो पेंशन भोगी अगर उसकी मृत्यु हो जाती है फिर तो उसकी पत्नी को या पति को क्या मिलेगी, पेंशन का पचास परसेंट मिलेगा परिवार पेंशन के रूप में। नेक्स्ट चलते हैं next question, which one of the following is the total period of the maternity leaves admissible for to the women employee having the two or more. अभी यहाँ पे देखो कंडीशन लिखी हुई है, टू और मोर लिखा हुआ है, then the two surviving children या टू और मोर। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, then the two surviving, अगर दो बच्चे सर्वाइव कर चुके, दो बच्चे हैं और तीसरे बच्चे के लिए, तो मैटरनिटी बेनिफिट्स एक्ट जो आपका है ट्वेंटी सेवेंटी जो अमेंड हुआ था वो कितना पीरियड देता है आपको मैटरनिटी लीव का, आप कितने कितने महीने सॉरी कितने वीक की छुट्टी ले सकते हैं, तो ये आपका ट्वेल्व वीक्स का है। अगर मैं बात करूं जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ना जो मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम दो हज़ार सत्रह में था, तो उसमें अगर दो से ज़्यादा बच्चे होते हैं तो फिर छब्बीस हफ्ता के नहीं मिलेगा। अगर आपका पहला बच्चा है, पहला या दूसरा बच्चा है, तब छब्बीस वीक का है, छब्बीस हफ्ते की क्या मिलती, छुट्टी मिल जाती है, ठीक है ना, मैटरनिटी लीव मिल जाती है। पर अगर तीसरा बच्चा है तब वो छुट्टी छब्बीस की नहीं होकर बारह हो जाती है, ये आप याद रखना।
तो ये थोड़ा दिमाग में रखना आपने। और सर्वाइविंग होना चाहिए। अगर देखो कोई मर गया, पहला मर गया या दूसरा मर गया, तो जीवित होना चाहिए, जीवित तीसरा बच्चा होना चाहिए, तब वो बारह वीक हो जाता है, ठीक है ना। ऐसे नहीं कि तीसरा बच्चा हो रहा है टोटल मिला के पहला मर गया या दूसरा मर गया, तो इस तरीके से नहीं, तीसरा जीवित बच्चे पे वो छब्बीस की जगह बारह वीक की छुट्टी मिल सकती है। तो ये आपने याद रखना है। ये आपका कौन सा बोलता है, मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट 2017 बोलता है, जो आपका एक अप्रैल 2017 को लागू हो गया था। अच्छा, दूसरी बात करें तो भारत ऐसा करने वाला, अगर पूछा जाएगा ना कि यार 26 वीक की छुट्टी देने वाला, तो ये दु-, दुनिया का तीसरा कंट्री है जिसने ऐसा किया था। इससे आपका कौन है, कनाडा है जिसने 50 वीक की छुट्टी सैंक्शन कर रखी है, नॉर्वे ने 44 की कर रखी है। अच्छा, मैं हिंदी में पढ़ लेता हूँ, देखो लिखा हुआ है यहाँ पर, बच्चे को गोद लेना पहली चीज। अधिनियम में तीन महीने से कम उम्र के बच्चे को गोद लेने वाली मा-, माताओं के लिए 12 सप्ताह के मातृत्व अवकाश के साथ साथ उन माताओं, जैविक माताओं को भी शामिल किया है जो सैरोगेट होती हैं, सैरोगेसी के थ्रू आती हैं। सैरोगेसी आपने सम-, देखा होगा, सैरोगेट मदर होती है जो, मैं समझा देता हूँ। देखो इसको, सैरोगेसी होता है कि जो मेल, जो, अ, कौन होता है, मैन होता है उसका स्पर्म, और जो, अ, क्या होती है वुमेन होती है उसका क्या एग, उस सैरोगेट मदर के अंदर डाल दिए जाते हैं। किराए की कोख होती है सैरोगेट जो होती है मदर, वो किराए की कोख होती है, मतलब एक मतलब महिला को लिया जाता है और ये एग और स्पर्म इसके अंदर डाल दिए जाते हैं। अब ये किस लिए करेगी, तो पैसे के लिए करेगी, ऑब्वियसली सी बात है, ठीक है ना। जैसे मैं बता रहा शाहरुख खान है और उसकी वाइफ थी जो, <clears throat> उसकी वाइफ का नाम क्या है यार, एस आर के की वाइफ का नाम अब मैं थोड़ा भूल गया उसकी वाइफ का नाम। तो जो शाहरुख खान है उनकी वाइफ है जो गौरी गौरी, तो उन्होंने भी सैरोगेसी के थ्रू क्या किया था, उनके बेटे का नाम है ना अब्राहम, तो वो सैरोगेसी के थ्रू रखे हैं। क्योंकि होता है क्या है कि महिलाओं को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होने लग जाती है थर्टी फाइव ईयर्स के बाद, मतलब जो प्रेगनेंसी होती है उसमें जितना ज़्यादा डिले करते जाएंगे आप पैंतीस साल के बाद, उतना ज़्यादा मा-, माँ के लिए प्रॉब्लम्स होने स्टार्ट हो जाती है, तो बच्चे के लिए तो होगी होगी। तो क्योंकि लगभग लगभग उस समय लगभग पैंतालीस पचास साल के तो थे, तो ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर देता है। शिल्पा शेट्टी एक और एग्जाम्पल आपका, शिल्पा शेट्टी हो गई, इसी का एग्जाम्पल देखने को मिलता है, उन्होंने भी सैरोगेसी के थ्रू बच्चे को पैदा किया है। तो किराए की कोख ली जाती है और मेल का स्पर्म और वुमेन का क्या एग लिया जाता है और इसमें क्या कर दिया, इंजेक्ट कर दिया जाता है, तो ये होता है सैरोगेट मदर। तो लिखा हुआ है जैविक माताओं को भी शामिल किया जाता है जो सैरोगेसी का विकल्प चुनती हैं। अच्छा याद रखना, अगर वो खुद प्रेग्नेंट नहीं है फिर भी लिया जाता है बारह सप्ताह का, उनके लिए भी क्या होता है, जैसे बच्चा पैदा हो जाएगा तीन हफ्ते, क्योंकि बारह तीन आपका कितना होता है, तीन चार तीन बारह, तीन महीने का मिल जाता है टाइम। इन मामलों में बारह सप्ताह की अवधि की गणना उस स्थिति से की जाएगी जब बच्चा दत्तक या कमीशन को मां को सौंप दिया जाता है। जैसे बच्चा पैदा हुआ, जैसे बच्चा सैरोगेसी के थ्रू, मान लो कोई महिला बच्चा पैदा नहीं कर सकती थी किसी भी कारण से, तो अगर सैरोगेट की सैरोगेसी के थ्रू अगर बच्चा पैदा होता है तो भी बारह वीक मतलब तीन महीने के लिए बच्चा जब पैदा हो जाएगा तो तीन महीने की छुट्टी मिल जाएगी। क्रैच सुविधा होती है तो कानून कहता है कि पचास से अधिक कर्मचारियों के साथ प्रत्येक प्रतिष्ठान को आसान दूरी के लिए भीतर क्रैच सुविधाएं प्रदान की जाइए करनी चाहिए, जो माँ दिन में चार बार तक जा सकती है।
अच्छा, घर से काम, तो मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम महिलाओं को मातृत्व अवकाश समाप्त होने के बाद अपने नियोक्ताओं के साथ समझ तक पहुंचने पर घर से काम पर बातचीत करने का विकल्प। अब ये कब है? 26 हफ्ते बाद है, और अगर तीसरा बच्चा है तो 12 हफ्ते बाद है। ऐसे नहीं कि घर में बच्चे के साथ है और आप काम करवा रहे हो, नहीं। वर्क फ्रॉम होम तभी होगा जब वो वीक खत्म हो जाते हैं, ठीक है ना। महिला कर सकती है, ये आपसे अंडरस्टैंडिंग पे काम करेगा। अच्छा, भुगतान किस प्रकार का है? तो लिखा 1961 के पूर्व मौजूदा मातृत्व लाभ अधिनियम के तहत प्रत्येक महिला हकदार है और उसके नियोक्ता के लिए उत्तरदायी है। काम, अच्छा, काम की पूरी सैलरी मिलेगी उसे जब तक वो छुट्टी पे भी है चाहे। काम से कर्मचारी की वास्तविक अनुपस्थिति की अवधि के लिए औसत दैनिक मजदूरी की दर पर मातृत्व लाभ का भुगतान, तो 12 सप्ताह के वेतन के अलावा एक महिला कार्यकर्ता को, अब, अब देखो 12 सप्ताह की छुट्टी तो अलग से दोगे, सैलरी भी अलग से दोगे, और 3500 रुपये भी क्या मेडिकल बोनस भी दोगे। आपातकालीन प्रावधान क्या है? तो लिखा 1961 के अधिनियम कहता है कि गर्भपात या गर्भधारण की चिकित्सा समाप्ति की स्थिति में कर्मचारी 6 सप्ताह के मातृत्व अवकाश का हकदार होता है। 6 सप्ताह मैंने बता दिया, लगभग 26 वीक के आसपास होते हैं आपके। गर्भावस्था, प्रसव, समय से पहले जन्म, गर्भपात, चिकित्सा संबंधी या एक ट्यूब, ट्यूबेक्टॉमी जो ऑपरेशन होता है, इसमें मामले में 2 सप्ताह के कारण उत्पन्न होने वाले जटिलताओं के मामले में कर्मचारी एक अतिरिक्त महीने का भुगतान करने के लिए हकदार होता है। एक और एक्स्ट्रा क्या मिल सकता है उसे, मंथ मिल सकता है अगर आ, समय से पूर्व क्या हो जाती है, प्रेगनेंसी हो जाती है या प्रेग्नेंट हो जाती है माँ, प्रेग्नेंट नहीं प्रसव हो जाता है, तो ये थोड़ा गर्भावस्था के टाइम पे तो एक और एक्स्ट्रा महीना उनके लिए सिक्योर होता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Choose the correct option regarding the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. तो प्रधानमंत्री जनधन योजना आपकी 2014 में इंट्रोड्यूस हुई थी। तो national mission for the financial inclusion was launch initially for the period of the 4 years on the 28 of August 2014, ठीक है ना। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत आपने देखा तो रिकॉर्ड आपके लगभग रिकॉर्ड आपके के खुले थे, खाते खुले थे, और महिलाओं के नाम पे खोलने पे क्या था अलग से उसके लिए स्कीम्स भी थी। Age limit for the available overdrafting facility revise the 18 to 62, 18 to 65। PMJDY has provided a platform to 3 social security scheme. Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Yojana, Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Yojana के तहत 330 रुपये देने थे आपको, ठीक है ना। मतलब हर दिन एक रुपये करता, 330 क्यों बोलोगे तो 365 क्यों नहीं बोलते, संडे को हटा दिया जाता है। तो 330 रुपये पे करने थे, जिससे आपका इंश्योर हो जाता था, इंश्योरेंस हो जाता था आपका लाइफ इंश्योरेंस। और एक था आपका प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ये था आपका एक महीने में 1 रुपये, तो 12 महीने में 12 रुपये के हिसाब से था। और अटल पेंशन योजना भी इससे कनेक्टेड थी। No condition attach for the active Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana accounts available availing the overdraft up to the 2000। तो ये सारे सही हैं आपके, सारे सही हैं। तो मैं हिंदी में पढ़ लेता हूँ, ये हिंदी में पढ़ लेता हूँ, यहाँ पर आपके सब, सब समझ में आ जाएगा। देखो क्या क्या लिखा हुआ है। राष्ट्रीय वित्तीय मिशन के तहत प्रधानमंत्री जन धन योजना को 28 अगस्त 2014 को शुरू में 4 साल के दो चरणों में रखना था के लिए शुरू किया गया था। यह हर घर वित्तीय साक्षरता, क्रेडिट बीमा और पेंशन के लिए कम से कम एक बुनियादी बैंकिंग खाते के साथ बैंकिंग सुविधाओं के लिए सार्वभौमिक पहुंच की परिकल्पना करता था। पीएमजेडीवाई ने 3 सामाजिक सुरक्षा योजनाओं यानी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना और प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के लिए एक मंच था। मुद्रा मैं बता देता हूँ, मुद्रा जो आपकी है, मुद्रा की फुल फॉर्म है micro unit Development and refinance agency. अच्छा, इसके तहत तीन लोन दिए जाते हैं मुद्रा के तहत। एक दिया जाता है शिशु लोन, तो ये अप टू मतलब पचास हज़ार तक का लोन आपको दे दिया जाएगा। एक होता है आपका किशोर लोन, ये होता है आपका पचास हज़ार से लेकर आपका पाँच लाख तक, पाँच लाख तक रुपए। और एक तीसरा आता है आपका तरुण, तो तरुण जो आता है वो पाँच लाख से लेकर दस लाख रुपए तक का होता है, तो ये आप याद रखना। अच्छा, आगे लिखा योजना का वितरण। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना पीएमजेडीवाई वित्तीय सेवाओं में पहुंच सुनिश्चित करने के लिए वित्तीय समावेशन, मूल बचत और जमा खातों, प्रेषण, ऋण, बीमा, पेंशन को किफायती तरीके से सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय मिशन है। इस योजना के तहत किसी भी अन्य बैंक खाता नहीं रखने वाले व्यक्तियों द्वारा किसी भी बैंक शाखा या बिजनेस क्रॉसपोंडेंस बैंक मित्र आउटलेट में एक मूल बचत बैंक जमा, जैसे बोलते हैं बीएसबीडी, ठीक है ना, बैंकिंग सेविंग इस तरीके से बोलते हैं, एक क्या बोलते हैं यार, बेसिक सेविंग बैंक डिपॉजिट खाता खोला जा सकता है। पीएमजेडीवाई के अंतर्गत लाभ क्या है, तो one basic one basic saving bank account जिनका खाता नहीं होता उनके लिए होता है। ये कोई न्यूनतम रेस, मतलब ये नो फ्रिल्स अकाउंट होते हैं। अगर आपका अकाउंट में एक भी पैसा नहीं तब भी वो आपके लिए काम करेगा, नो फ्रिल्स अकाउंट हो गया, बनाए रखने की आवश्यकता नहीं है। पीएमजेडीवाई खातों में जमा राशि पर ब्याज अर्जित किया जाता है। रुपए डेबिट कार्ड खाताधारक को प्रदान किया जाता है। पीएमजेडीवाई खाताधारक को जारी एक रुपये कार्ड के साथ एक लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर को दो लाख तक का बढ़ाया जा सकता है, ठीक है ना। और ये याद रखना, रुपए का जीवन बीमा जो आपको देखने को मिलता है तीस हज़ार रुपये योग्य B M J P M J D Y खाताधारक जिन्हें पंद्रह आठ दो हज़ार चौदह से लेकर इकतीस एक दो हज़ार पंद्रह के बीच पहली बार अपना खाता खोला है उनके लिए उपलब्ध होता है। तीस हज़ार का बिना कुछ आपके पैसे डाले हुए तीस हज़ार रुपये तक का आपको क्या कर देगी सरकार, क्या कर देगी आपको इंश्योरेंस दे देगी। और उसके अलावा जो जीवन ज्योति बीमा योजना है तो उसमें आपको तीन सौ तीस रुपये डालने पड़ेंगे, तब जाके एक लाख या दो लाख का आपका क्या हो जाता है। एक लाख शायद से इसमें है कि आपको अगर इंजरी हो जाती है, और दो लाख का इस तरीके से कि आपकी अगर डेथ हो जाती है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी आपकी दस हज़ार रुपये से प्राप्त पात्र खाताधारक उपलब्ध है। पीएमजेडी खाते में प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण जिसे डीबीटी बोलते हैं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना हो गई, सुरक्षा बीमा योजना हो गई, अटल पेंशन योजना हो गई और मुद्रा हो गई, तो ये याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the government of India reduce the rate of the contribution from the 6.5 under the employees state insurance act. तो ये कितना कर दिया है, 4.0 कर दिया है, मतलब चार परसेंट कर दिया है। तो लिखा हुआ है, मैं पढ़ लेता हूँ कि केंद्र सरकार ने औद्योगिक कर्मचारियों के वेतन योगदान को कम करने के लिए एक ऐतिहासिक निर्णय लिया है, जो कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम, ये कब आया था आपका, तो ये 1948 में आया था, ये याद रखना है, मैं कई बार पढ़ा चुका हूँ।
तो इसमें कितना कर दिया, स्वास्थ्य लाभ के लिए 6.5 से घटाकर कितना 4% ही रख दिया है। इस कदम का उद्देश्य भारत के अनौपचारिक कार्यबल को औपचारिक बनाना और सामाजिक सुरक्षा कवरेज का विस्तार करना है। घटाई गई दरें 1 जुलाई से प्रभावी हो जाएंगी। इससे 3.6 करोड़ कर्मचारियों को लगभग 12.85 लाख नियोक्ताओं को फायदा होगा। अच्छा, आगे लिखा हुआ योगदान की कम दर ईएसआई योजना के तहत, ईएसआई यही है आपकी, ठीक है ना, जिसके बारे में पढ़ रहे थे, कर्मचारी राज्य बीमा योजना के श्रमिकों को का, काफ़ी राहत देगी और औपचारिक क्षेत्र में अधिक से अधिक कार्यबल लाएगी। 1948 का ईएसआई, मतलब देखो पहले आपको 100 रुपये में से 6.5 रुपये देना पड़ता था, अब केवल 4 रुपये देना पड़ेगा। तो इसके तहत आपका ईएसआई अधिनियम के तहत आपका बीमित व्यक्तियों को चिकित्सा, नगद, मातृत्व, विकलांगता और आश्रित के लाभों को प्रदान करता है। ईएसआई अधिनियम को कर्मचारी राज्य बीमा निगम <clears throat> द्वारा प्रसारित किया जाता है। ईएसआई अधिनियम के तहत प्रदान किए गए लाभ नियोक्ताओं और कर्मचारियों द्वारा किए गए योगदान से वित्त पोषित होता है, मतलब दोनों करते हैं, ठीक है ना। श्रम और रोजगार मंत्रालय के अधीन ही आता है। तो मैं यहाँ पे पढ़ लेता हूँ जो आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए कि ये जो होता है ना, इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन जो होता है 4% का जो कॉन्ट्रीब्यूशन मैं बता देता हूँ, 3.25% का तो कौन करता है, एम्प्लॉयर करता है, जो जिसने नौकरी पे रखा हुआ है। और 0.75% का कॉन्ट्रीब्यूशन किसका होता है, तो वो एम्प्लॉय का होता है जो नौकरी कर रहा है। तो ये 4% तक हो जाता है आपका। अच्छा, नेक्स्ट लिखा सामाजिक बीमा में अनिवार्य योगदान की प्रायोजकता विविध है। कुछ सामाजिक बीमा कंपनियों को सभी कंपनियों के नियोक्ताओं के योगदान की आवश्यकता होती है। कुछ कंपनियों जिनमें न्यूनतम 10 या अधिक कर्मचारी होते हैं या 20 या अधिक कर्मचारी वाली कंपनियां इसमें आती हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में 3 योजनाएं चल रही हैं। एक है कर्मचारी भविष्य निधि योजना 1952, एक कर्मचारी पेंशन योजना 1995 और कर्मचारी की जमा लिंक्ड बीमा योजना 1976। अच्छा, नेक्स्ट न्यूज आती है the Chandrayaan 2 mission rover is called. तो चंद्रयान 2 का जो आपका था मिशन, आप जानते हैं, पहले तो चंद्रयान फर्स्ट था जिसमें हमने ऑर्बिटर भेजा था केवल। तो जो चंद्रयान फर्स्ट था वो 2008 में छोड़ा गया था, सक्सेसफुल था। चंद्रयान 2 जो था वो 2019 में छोड़ा गया था। ऑर्बिटर अपना काम तो कर रहा है आज भी, तो ऑर्बिटर तो पहुंच गया था, पर जो रोवर था, और रोवर का नाम था आपका क्या, प्रज्ञान, तो इसने क्रैश लैंडिंग कर दी थी, जबकि करनी क्या थी, सॉफ्ट लैंडिंग। तो क्रैश लैंडिंग कर गया और जो नेटवर्क थे, जो उसके साथ कनेक्शन था, वो क्या हो गया था, खो गया था, तो ये फेल्ड हो गया था। इसके अंदर एक आ, रोवर के अंदर लैंडर रखा हुआ था, नहीं मन गलत बोल दिया, लैंडर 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 लैंड करता है, तो लैंडर का नाम था विक्रम। तो ये ये क्या कर गया था आपका, सॉफ्ट लैंडिंग करना था, पर क्या कर गया था, क्रैश लैंडिंग कर गया था। और अगर ये सॉफ्ट लैंडिंग कर देता तो इसके अंदर रोवर होना था 6 पैर का, मतलब 6 पहिए का होना था, उसका नाम था प्रज्ञान, ठीक है ना। तो ये दोनों अनसक्सेसफुल थे। अब क्या करना है, हमने तीसरा भेजना है, तीसरा हम भेजेंगे इस लास्ट, इस साल के लास्ट तक या अगले साल भी भेज सकते हैं, ठीक है ना। तो कुछ हमारे टारगेट हैं। तो जो आपका रोवर था उसका नाम प्रज्ञान था, मैं पढ़ लेता हूँ, <clears throat> हिंदी में पढ़ लेता हूँ। लिखा हुआ है कि चंद्रयान दो का रोवर प्रज्ञान नाम का एक छह पहियों वाला रोबोट वाहन था, जो संस्कृत अनुवाद में क्या होता है, जिसका नाम होता है ज्ञान। चंद्रयान दो चंद्रमा के लिए भारत का दूसरा मिशन 22 जुलाई 2019 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। ऑर्बिटर जिसे 2 सितंबर 2019 को एक चंद्र कक्षा में भेजा गया था। चंद्रयान चंद्र विज्ञान पर कई खुले प्रश्नों को संबोधित करने के लिए आठ प्रयोग करता है। सभी प्रयोग अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे और प्राप्त डाटा पूर्व लॉन्च वादों को पूरा करने की उत्कृष्ट क्षमता का सुझाव देता है। इसरो साइंस डेटा आर्काइव जो था आपका, वर्तमान में सात उपकरणों में चंद्रयान टू पेलोड द्वारा सितंबर 2019 से फरवरी 2020 तक अधिग्रहित डाटा सेट करता रहा, मतलब परफेक्टली काम करता रहा। विक्रम साराभाई के नाम पर विक्रम लैंडर को चांद की सतह पर उतारा जाना था। एक संयत रूप से भूमि पर उतारने को निष्पादित करने और चांद के एक दिन के लिए कार्य करने के लिए डिजाइन किया गया था, जो लगभग पृथ्वी के चौदह दिन के बराबर होता। हालांकि इंजीनियरों के के विक्रम लैंडर के साथ संपर्क खोने के बाद चंद्र चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर एक रोबोट मिशन को उतारने वाला पहला देश बनने का भारत का प्रयास क्या हो गया, विफल हो गया था। अगर भारत ऐसा कर देता तो मून पर साउथ पोल की तरफ, जहां पर हमें ये मिला था, चंद्रयान फर्स्ट ने ये बोला था कि शायद से वहां पर वाटर हो सकता है, तो अगर ऐसा भारत कर देता तो ये पहला देश बन जाता भारत, पर कर नहीं पाया। लगभग लगभग आपका दो किलोमीटर या ढाई किलोमीटर के ऊपर ये क्या हो गया था, आपका कनेक्शन टूट गया था। बाकी अगर बात करूँ इसरो आपका 1969 में फिफ्टीन ऑफ अगस्त, और उसके अभी कौन है, के सिवान, उसके कौन है अभी आपके हेड है, और हेडक्वार्टर का है कर्नाटका में। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन था, Swedish Institute of the Space Physics will explore the Venus for the second time through the India's first Venus mission. What is the name of the India's first mission Venus mission? मैं कई बार करवा चुका हूँ, शुक्रयान फर्स्ट, ये हमारा वीनस मिशन है। तो मैं पढ़ लेता हूँ, देखो क्या लिखा हुआ है। आ, लिखा हुआ है कि शुक्रयान जो फर्स्ट है, अब इसे या तो 2024 में लॉन्च करना है या तो 2026 में। उसका कारण ये है कि इस टाइम पे जो शुक्र शुक्र होगा वो नज़दीक आ जाएगा किसके, पृथ्वी के, तो दो ही समय होंगे जब हम उसको क्या करेंगे, लॉन्च कर पाएंगे। तो 2024 या 2026 में लॉन्च विंडो के दौरान लॉन्च होने वाले चार से अधिक वर्षों के लिए ग्रह का अध्ययन करता है, जो प्रत्येक उन्नीस महीने में आता है। Swedish Institute of the Space Physics दूसरी बार भारत के प्रथम वीनस मिशन शुक्रयान फर्स्ट के माध्यम से शुक्र का पता लगाएगा। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से 2023 के उत्तरार्ध में लॉन्च के लिए शुक्रयान फर्स्ट निर्धारित किया जाएगा, ठीक है ना। 2023 में किया जाएगा, 2024 तक पहुंच जाएगा। इसरो के पास अपने प्रस्तावित वीनस ऑर्बिटर मिशन शुक्रयान के लिए 20 अंतरिक्ष आधारित प्रयोग प्रस्ताव है। शुक्र के ऊपरी वायुमंडल में फॉस्फिन का पता चला था, ये न्यूज़ बनी, ये करंट अफेयर्स में अगर आपने पढ़ा होगा तो फॉस्फिन, फॉस्फिन जो होता है इससे ये पता लगता है कि वहाँ पे जीवन की कुछ संभावनाएं रही होंगी पहले। अच्छा, लेकिन मिशन के वैज्ञानिक उद्देश्य क्या है, तो सतह प्रक्रिया और उथले उपसतह स्ट्रेटिग्राफी और स्तर विज्ञान की जांच करना, वीनस आयन मंडल के साथ सौर पवन अंतःक्रिया का अध्ययन करना, ग्रह के वातावरण की संरचना, बनावट और गतिशीलता का अध्ययन करना। और अगर बात करें Swedish Institute of the Space Physics का, इसका मुख्यालय किरुना में और <laughs> इसरो का मुख्यालय आपका बेंगलुरु कर्नाटक में।
ठीक है ना। <clears throat> चलो आगे चलते हैं। स्वीडिश है तो आप जानते हैं स्वीडन की बात हो रही होगी। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये क्वेश्चन मैंने करा रखा है। Consider the following statement regarding the Digibox, made in India digital assets. तो लिखा हुआ management and the storage platform has been launched in India. तो डिजी बॉक्स उसी तरीके से काम करता है जैसे आपका गूगल ड्राइव है। तो इस पर आप सारी फाइल्स अपनी क्या कर सकते हैं, फाइल्स, वॉलपेपर, फोटोज़, वीडियोस सब आप क्या कर सकते हैं इसमें सेव कर सकते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू ये क्या करता है, काम करता है। तो पहले लिखा this storage platform is free for the citizen of India. Free कुछ भी नहीं होता, एक लिमिट तक क्या होता है आपको फ्री स्पेस दिया जाता है, उसके बाद अगर आपकी स्पेस भरने लग जाता है, अगर आपको आपके लिए वो स्पेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद उसे आप खरीदना पड़ता है। तो पहला तो हो जाता है गलत। सेकंड अगर Digi box is launch by the NITI Aayog, बिल्कुल सही है। इसके जो सीईओ हैं आपके अमिताभ कांत, उन्होंने इसे लॉन्च किया था, ठीक है ना। और बता देता हूँ, नीति आयोग जो था वो 2015 में फॉर्म्ड हुआ था, याद कर लेना। और एक ऐसी एग्जीक्यूटिव बॉडी है आपकी, एग्जीक्यूटिव बॉडी है, ये थोड़ा दिमाग में रहे। इसने जगह किसके लिए थी, प्लानिंग कमीशन की जगह ली थी। इसके अभी जो आपके वाइस प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है, तो उनका नाम है आपका राजीव कुमार, राजीव कुमार। और इसके जो हमेशा प्रेसिडेंट होते हैं, चेयरमैन होते हैं, वो कौन होते हैं, पीएम होते हैं, ये याद कर लेना। तो यहाँ पे जो होगा सेकंड वाला आपका सही होगा, करेक्ट ना, सेकंड वाला। तो मैं पढ़ लेता हूँ, देखो मैं यहाँ पे पढ़ लेता हूँ। तो लिखा हुआ डीजी बॉक्स, तो मेक इन इंडिया पढ़ना क्या है, मैं थोड़ा बहुत बताया। देखो सीईओ अमिताभ कांत ने किया था, और हुआ क्या था कि एक जून जो आपका कौन था, गूगल ड्राइव था ना, उसने गूगल था, उसने क्या था एक जून 2021 से शुरू होने वाले असीमित मुफ्त फोटो अपलोड को एक पेशकश को क्या नकार दिया था कि बोल क्या पैसा लगेगा, तो इसलिए डिजी बॉक्स को इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। तो ये किस तरीके का है तो मैं बता देता हूँ। लगभग आप क्या कर सकते हैं, बीस जी बी तक तो आपको फ्री मिलेगा, अगर उससे आपको उससे ज़्यादा आपको स्टोरेज चाहिए तो आपका सौ जी बी तक के स्टोरेज के लिए आपको तीस रुपये महीना भरना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये थोड़ा दिमाग में रखना। बाकी सारी चीज़ें इसमें क्या कर सकते हैं आप, जैसे गूगल ड्राइव काम करता है ना वैसे ये काम करता है। आपको एंड्रॉयड और जो आपका क्या है आईफोन है उसमें भी, यानी कि आईओएस में भी मिल जाएगा। डिजी बॉक्स के जो सी हैं कौन है, अर्नब मित्रा, तो ये आप याद कर लेना। तो ये था आपका वीडियो। वीडियो का जो मैं पीडीएफ होगा, पीडीएफ को जरूर एक बार पढ़ लेना। टेलीग्राम ग्रुप पे और जो आपका व्हाट्सएप ग्रुप है उन दोनों में शेयर कर दूंगा। वीडियो को अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जितने भी नोटिफिकेशन होंगे मेरे द्वारा आपको मिलती जाएँ टाइम टू टाइम। इस वीडियो का लिंक जो होगा मैं फेसबुक पे भी आपका डाल देता हूँ, तो वहाँ पर भी आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी, और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।